हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेके आई हूँ ऐसी रेसिपी जिसके आगे चिकन, मटन और मछली सब है फेल। बिना टमाटर का जब ये बनेगी आपके किचन में तो सबको इतनी पसंद आएगी, ये किचन की आपकी परमानेंट रेसिपी हो जाएगी। तो इसके लिए बस थोड़ा सा चाहिए सोयाबीन, यानी कि एक कप के आसपास सोयाबीन, और मैं इसे पानी में डाल दूँगी और इसे पानी में बॉईल करेंगे। दोस्तों अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो मैंने इसे पानी में उबाल लिया है और उबालने के बाद मैंने इसे निकाल लिया है। अब हम इसे ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ मैंने दो हरी मिर्च डाल दी है और कुछ धनिया पत्ते डाल दिए हैं और यहाँ मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च ले लिया है, इसका पेस्ट बना लेंगे। यहाँ देखिए मैंने इसे पीस लिया है और इसमें एक बड़े चम्मच में बेसन डाल दूंगी और दो छोटे चम्मच यानी कि टी स्पून यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डालूंगी ताकि इसमें बाइंडिंग हो सके। स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच के आसपास यहाँ पे हल्दी डाल के इसे हाथों से बहुत अच्छी तरीके से सान लेंगे और इस तरीके का बना लेंगे। अब यहाँ मैंने क्या किया है कि इसे गोल सा एक बड़ा सा डो ले लूँगी और उसके अंदर एक पेन डाल देंगे। आप चाहें तो पेंसिल भी इसमें डाल सकते हैं। डाल के इसमें एक शेप दे देंगे। जिस तरीके से मछली का जो कट होता है उस तरीके का इसमें हमें शेप देना है। देखिए इसी तरीके का मैं इसे शेप दे रही हूँ, आप भी बिल्कुल ऐसा ही दीजिएगा और बीच में होल रहना चाहिए। बस इसी तरीके से पेन को घुमा के निकाल लेंगे और बाकी सबको भी इसी तरीके से बना लेंगे। फिर से एक बर्तन में पानी गर्म करेंगे और इन सभी को डाल के हम इसे बॉईल होने तक पकाएंगे। जब ये बॉईल हो जाएगा इसको निकाल लेंगे और इस पानी को हम रख लेंगे, बाद में इसका इस्तेमाल करेंगे। अब मैं इसे बहुत ही अच्छी तरीके से कट लगाऊंगी और इसी तरीके से आप भी इसे कट लगाइएगा। इसके अंदर के जो होल्स हैं वो बंद हो गए हैं, तो इस तरीके से हम इसमें होल्स कर लेंगे। अब चलिए इसको हम फ्राई करते हैं। कढ़ाई में तेल डाल लेंगे और इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा डीप नहीं करना है, हल्का सा रेड आने तक इसे फ्राई करना है। इसे निकाल लेंगे और अब मैं कढ़ाई में लूँगी तेल। अब आगे की रेसिपी शुरू होती है। यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून जीरा डाल लूँगी, एक सूखी मिर्च डाल लूँगी और इसे बहुत ही अच्छी तरीक़ा से मिला लेंगे। एक प्याज कट करके डाल देंगे और इसे हल्का रेड होने तक बनाएंगे। हाफ टी स्पून यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और एक चम्मच यहाँ पे मैं हल्दी डालूंगी और बिना पानी डाले थोड़ा सा खुशबू आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और जो मसाले हमने पीसे थे उस मसाले को इसमें डाल के मिला लेंगे। इस तरीके से इसमें एक चम्मच हम दही डाल देंगे खाने वाला चम्मच से और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। और इसमें जो पानी हमने सेव किया था वो पानी हम डाल देंगे। इस पानी को डालने के बाद हम इसे बॉयल आने तक ढक देंगे, क्योंकि इसमें जब तक ये हल्का गाढ़ा ग्रेवी नहीं बन जाएगा इसमें हम वो सोयाबीन के पीसेस नहीं डालेंगे। अब ये गाढ़ा हो चुका है, इसमें हम सोयाबीन के जो जितने पीसेस हमने तैयार किए थे, फ्राई किए थे, उन सभी को इसमें हम डाल देंगे। थोड़ा सा मिला देंगे क्योंकि हमें इसे ढक के बॉयल नहीं करना है। थोड़ा सा ग्रेवी में इसे मिलाना है और हल्का सा इसे पकने देंगे और ये तैयार हो चुका है। इसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे। तो एकदम ज़बरदस्ती रेसिपी बनके तैयार है। चिकन, मटन, मछली, यहाँ तक कि सब कुछ फेल है इसके आगे। एक बार ट्राई करिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।